Radhe Radhe friends, welcome to our channel my smart tips. आज हम dhokla बनाने जा रहे हैं। तो dhokla बनाने के लिए हमने एक कटोरी बेसन लिया है, उस, उसको हम एक बाउल में डाल देंगे और फिर उसमें हम एक चुटकी हल्दी डाल देंगे और उसमें एक कटोरी दही डालेंगे और फिर हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इसे अच्छे से हिलाएँगे ताकि ये सारी चीज़ें आपस में मिक्स हो जाए। ये देखिए, जब तक इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह से नहीं हो जाती तब तक हम इसे हिलाते रहेंगे। फिर हम इसे 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। 15 मिनट के बाद ये देखिए, उसके बाद हमने एक कुकर लिया है, उसमें हम तीन से चार कप पानी डालेंगे और हम इस पानी को गर्म कर लेंगे। फिर हमने एक पैन लिया है, उसमें हम एक कड़छी घी डालेंगे। घी को गर्म कर लेंगे और फिर हम उसमें थोड़ी सी राई डाल लेंगे और राई को हम भून लेंगे। ये देखिए, राई भुन गई है। फिर हम उसमें थोड़ा सा नमक डाल लेंगे और फिर हम इसे अपने ढोकले के बैटर में ऐसे डाल देंगे और फिर हम इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद जिसमें हमने dhokla बनाना है, हम उस पर ऑयल लगा लेंगे। हम अच्छे से ऑयल लगा लेंगे।
फिर हम ढोकले के बैटर में इनो डाल देंगे। हमने एक पाउच इनो का डाला है और हमने एक ढक्कन वाइट विनेगर डाल दिया है। फिर हम इसे अच्छे से हिला लेंगे और फिर हम ये बैटर उसी टाइम जिसमें हमने dhokla बनाना है, हम उसमें डाल देंगे। हमने कुकर में पानी को गर्म कर लिया था। अब हम इसको कुकर में रख देंगे और 20 मिनट के लिए इसे ढक के रख देंगे। फिर हमने इसकी एक पैन लिया है। पैन में हम एक कड़छी घी डालेंगे और हमने तीन हरी मिर्च काट ली है तो उसको हम थोड़ा तल लेंगे और फिर हम इस हरी मिर्च को बाहर निकाल लेंगे। और उसी घी में हम थोड़ी सी राई डाल लेंगे। फिर राई को हम भून लेंगे। राई भुनने के बाद हम इसमें 10 से 12 कड़ी पत्ते डालेंगे और फिर हम इसमें एक से डेढ़ ग्लास पानी डालेंगे। फिर हम इसमें थोड़ा सा नमक और चार से पाँच चम्मच चीनी डाल देंगे।
और इसमें हमने दो ढक्कन विनेगर डाला है। अब हम इस पानी को बॉईल कर लेंगे और इन सब चीज़ों को आपस में मिक्स कर देंगे। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब हमने जो हरी मिर्च तली थी, वो हरी मिर्च भी हम इसमें डाल लेंगे। 20 मिनट के बाद ये देखिए, हम ढोकले में नाइफ डाल के देख लेंगे कि ये बना है या नहीं। ये देखिए dhokla बन गया है। 20 मिनट तक ये dhokla तैयार हो गया है। अब हम इस, इसे कुकर से निकाल लेंगे। फिर हम ढोकले को थोड़ा ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसे इसमें से निकाल लेंगे और एक प्लेट में डाल देंगे। अब हम ढोकले को छोटे छोटे पीसेस में कट कर देंगे। फिर हमने जो इसकी चटनी तैयार की थी वो हम ढोकले के ऊपर डाल देंगे।
क्यों आपके पास ऑर्डर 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 का मतलब पता है आपके पास आएँगे चुपके चुपके घर में गन देख के वैसे भाग जाते हैं लोग।
ये देखिए, dhokla तैयार है। अगर आपको हमारे ढोकले की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करके शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.